बड़ा हैपनिंग वेन्यू है JNU, फिर से चर्चा में भी है अब की बार एक और चर्चा के चलते। और चर्चा है थोड़ी इंटेलेक्चुअल टाइप, जिसे हम समझे कितना ये हमको भी नहीं पता, लेकिन जैसा कभी निदा फाजली कहते हैं कि कभी-कभी यूं भी हमने अपने जी को बहलाया है, जिन बातों को खुद नहीं समझे औरों को समझाया है। 21 मई को JNU के एसएए ऑडिटोरियम में Columbia University के प्रोफेसर Gayatri Chakravorty Spivak का एक लेक्चर था। टॉपिक था W.E.B.DuBois और लोकतंत्र पर उनका विजन। इसी लेक्चर के दौरान सवाल जवाब का सिलसिला हुआ। Anshul Kumar नाम के एक व्यक्ति खड़े हुए। उन्होंने जैसे अपना नाम बताया, गायत्री ने पूछा कि आप क्या करते हैं। अब Anshul ने जवाब दिया कि मैं Centre for Brahmin Studies का Founding Professor हूं। गायत्री ने स्पष्टता के लिए पूछा कि ब्राह्मण स्टडीज? Anshul ने पलटकर कहा कि हाँ। गायत्री पलटकर बोली वेरी गुड। फिर शुरू हुआ सवाल और फिर हुआ बवाल। Anshul बोले कि Du Bois एलीट अपर क्लास बन गए थे और आप इसके बाद भी सवाल पूरा होता उसके बीच में ही गायत्री टोकते हुए बोलती हैं कि Du Bois, क्या आप प्लीज उनका नाम सही सीख सकते हैं? आप ब्राह्मण स्टडीज की बात करते हैं और आपको ब्राह्मण नाम भी बोलना नहीं आता। अगर आप उस व्यक्ति के बारे में बात करने जा रहे हैं जो पिछली सदी के शायद सबसे महान समाज विज्ञानी और इतिहासकार थे और ये एक एलीट यूनिवर्सिटी के रूप में जानी जाती है, इसलिए आप थोड़ा वक्त लें और ये सीखें कि Du Bois होता है या Du Bois. इसके बाद Anshul ने कहा कि अगर ट्रिवियल बातें हो गई हैं तो क्या मैं सवाल पूछ लूं? जैसे ही वो सवाल की तरफ वापस बढ़े और उन्होंने फिर से Du Bois कहा, गायत्री ने फिर से टोका। इसके बाद मंच पर बैठे किसी व्यक्ति के अनाउंसमेंट पर वो दूसरे सवाल की ओर मुड़ गए। ये तो हो गया इंसिडेंट सपाट, लेकिन इसका सब टेक्स्ट क्या है जानेंगे। पहले घटना में आए किरदारों और तथ्यों को समझते हैं। पहला प्रश्न कि Gayatri Chakravorty Spivak कौन है? Columbia University की ये प्रोफेसर हैं। 2013 में उन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। उन्होंने फ्रांस के विचारक देरिदा के काम का अनुवाद किया है। इसके अलावा महाश्वेता देवी की किताबों के अनुवाद और उन पर काम करने के लिए उनकी बड़ी ख्याति है। Can the subaltern speak उनका काफी प्रसिद्ध निबंध है। गायत्री Spivak अपने इस महा इंटेलेक्चुअल महा इन्फ्लुएंशियल लेख में जितना हम समझ पाए पोस्ट कॉलोनियल सबॉल्टर्न की बात करती हैं, यानी गुलामी हटने के बाद जो वो समय चला गया उसके बाद सर्वहारा वर्ग जो हुआ उसकी बात। सवाल ये नहीं है कि क्या दबे कुचले लोग बोल सकते हैं या नहीं बोल सकते या उन्हें कहना चाहिए या नहीं। सवाल ये कि क्या उन्हें बोलने दिया जाता है और क्या उनके पास वो मंच है और क्या उन्हें सुना जाएगा। अब ये जो टर्म है सबॉल्टर्न, इटली के थिंकर अंटोनियो ग्रामशी का दिया हुआ है। इसमें आते हैं अश्वेत, कामगार, महिलाएं और कॉलोनाइज्ड लोग। अब अश्वेत लोग लिख देते हैं, मैंने पढ़ भी दिया। वैसे अश्वेत कुछ होता नहीं है। जिन लोगों की हम बात यहाँ कर रहे हैं वो खुद को ब्लैक्स कहते हैं, नॉन वाइट नहीं कहते हैं, तो सही शब्द हुआ काले लोग।
सुनने में आपके लिए थोड़ा असहज हो सकता है, लेकिन मुद्दा हमारा या आपका नहीं है, उनका है जिनकी हम बात कर रहे हैं। वो काले कहलाने में शर्म महसूस नहीं करते, तो हमें भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। खैर, हम लौटते हैं ग्रामशी के सबॉल्टर्न पर। इस टर्म का उपयोग गायत्री थर्ड वर्ल्ड में रहने वाले लोगों के लिए करती हैं। वो डिवाइडेड हैं लिंग, जाति, धर्म, रेस के चलते, जहां पर सबॉल्टर्न आवाज दबके रहती है। सती प्रथा का उदाहरण देते हुए गायत्री कहती हैं कि इसी के चलते फर्स्ट वर्ल्ड के लोगों को दुष्प्रचार करने का मौका मिलता है कि श्वेत पुरुषों ने गेहुए पुरुषों से गेहुई महिलाओं को बचाया। गेहुए से उस उन समाजों की हम बात कर रहे हैं जो थर्ड वर्ल्ड में रहती, उसमें कुछ ब्लैक्स भी हैं, कुछ हमारे रंग के लोग भी हैं, गेहुए। इससे थर्ड वर्ल्ड के लोगों को दबाना आसान हो जाता है और ऑपरेशन एक नैतिकता का झूठा आलंबन भी ले लेता है। गायत्री अपने इस लेख में और अन्यथा भी पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटी में महिलाओं की चुप्पी पर बात करती हैं। इस बात का भी विरोध करती हैं कि सबॉल्टर्न की आवाज़ सुनी जाए, इसके लिए उन्हें फर्स्ट वर्ल्ड की भाषा का प्रयोग करना पड़े ज़रूरी नहीं है। वो कहती हैं कि नेटिव भाषा ही क्रांति की भाषा है, वही सुनी जानी चाहिए। Du Bois इन पे आते हैं जिनके नाम पर खूब बवाल हुआ, मेरे उच्चारण पर भी हो सकता है। एक अफ्रीकन अमेरिकन इतिहासकार और समाज विज्ञानी, पूरा नाम विलियम एडवर्ड बर्गेट Du Bois. 23 फरवरी 1868 को इनकी पैदाइश थी। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पीएचडी पाने वाले पहले काले शख्स और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक ऐसे स्टूडेंट जिन्हें कैंपस में शाम 6 बजे के बाद रहना अलाउड नहीं था क्योंकि काले थे। 1899 में Du Bois ने अपने जीवन की पहली पुस्तक लिखी, द फिलाडेल्फिया नीग्रो। एक केस स्टडी थी ये अमेरिका में रहने वाली ब्लैक कम्युनिटी पर अपनी तरह का पहला शोध। हालांकि इसमें Du Bois ने ब्लैक्स को दोषमुक्त नहीं किया, लेकिन कम्युनिटी की बुरी हालत के लिए सबसे बड़ा दोषी ठहराया रेसिज्म को। फिर 1903 में एक और पुस्तक लिखी the souls of black folk, जिसके बारे में यूसीएलए में अफ्रीकन अमेरिकन लिटरेचर के प्रोफेसर कहते हैं ये कमाल का काम था। इसमें कविताएं थी, ऑटोबायोग्राफिकल स्केचेस थे, ऐतिहासिक आर्टिकल्स थे, संस्मरण थे, ब्लैक्स के अनुभवों की विविधता का व्यापक निरूपण था। 1935 में लिखी इनकी पुस्तक ब्लैक रिकंस्ट्रक्शन इन अमेरिका इनका सबसे महान कार्य कही जाती है। ये इनकी बायोग्राफिकल पुस्तकों की ट्रिलॉजी में से एक थी, ट्रिलॉजी 3 किताबें। इनकी बायोग्राफी के बारे में एक और विशेषज्ञ बताती हैं, अपनी 3 बायोग्राफी में उन्होंने इस बात की अनुभूति सबको दे दी कि ब्लैक होना कैसा होता है। 1961 आते आते Du Bois कम्युनिस्ट पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं, घाना चले जाते हैं। घाना में ही 27 अगस्त 1963 को इनका देहांत हुआ। आज भी कितने प्रासंगिक हैं, इन्फ्लुएंशियल हैं, ये इस बात से भी पता चल जाता है कि किसी भी बहाने से हो इस कंटेम्प्रेरी न्यूज़ वीडियो में हम उन्हीं की बात कर रहे हैं।
Anshul Kumar ने लेक्चर वाले इस वीडियो में से अपनी बातचीत का चंक अपने एक्स अकाउंट पर पोस्ट किया। हालांकि वीडियो के साथ जो उन्होंने लिखा उसमें भाषाई मर्यादा का ध्यान बिल्कुल नहीं रखा गया है, इसलिए अधिकतम तटस्थ व्यक्ति भी कुछ मार्क्स Anshul की लैंग्वेज के लिए ज़रूर काटेगा। खैर, पर्याप्त गाली गलौज के बाद Anshul अपनी पोस्ट के अंत में लिखते हैं या पूछते हैं, can the subaltern speak, क्या दबे कुचले लोग बोल सकते हैं? ऑफ कोर्स आप इस व्यंग को समझ गए होंगे। Anshul की गलती भाषाई हो सकती है, कम से कम Twitter या एक्स के मामले में तो ऐसा है, लेकिन क्या वो कहीं और भी गलत हैं? क्या गायत्री भी कहीं पर गलत साबित होती हैं? क्या हम आप सही पार्टी हैं ये डिसाइड करने वाले कि इनमें से कौन सही और गलत है? और अगर हैं भी तो क्या हमें ऐसा करना भी चाहिए? तो स्वॉडल नाम का Instagram हैंडल इस पूरे मैटर को बिना किसी का पक्ष लिए अच्छे से पॉइंटर्स में एक्सप्लेन करता है। उसका सार यह है कि 21 मई को JNU में गायत्री को इनवाइट किया गया। ये invitation William Edward Burghardt Du Bois के सिविल राइट्स और डेमोक्रेसी से जुड़े विचारों पर बात करने के लिए था। प्लेटफॉर्म एक्स पर इस सेशन का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें गायत्री ऑडियंस के एक व्यक्ति को Du Bois नाम के सही उच्चारण न कर पाने पर टोक रही हैं। कई लोगों ने इस पर कहा कि ग्रामर या प्रोनाउंसिएशन पर किसी को पब्लिक के सामने टोकना, करेक्ट करना डोमिनेंस का एक अनुचित तरीका है जिसमें भाषा को एक टूल की तरह इस्तेमाल किया जाता है। ताकत ज्ञान को नियंत्रित करने में ब्राह्मण सबसे आगे रहे हैं और इसके चलते भाषा एक जातिगत श्रेष्ठता का औजार बन जाती। वहीं दूसरी ओर Du Bois एक ब्लैक विद्वान थे, काले विद्वान थे, जिन्होंने राजनीतिक कारणों से अपने नाम के उच्चारण के लिए एक विशिष्ट तरीके पर जोर दिया, क्योंकि ब्लैक्स का अपना एक एक्सेंट, अपना तरीका है जो उनकी यात्रा का हिस्सा है। वो एक्सेंट बताता है कि वो क्या-क्या देख चुके हैं, क्या-क्या भोग चुके हैं, क्या-क्या जी चुके हैं। अब इन दो बातों से एक विमर्श खड़ा हुआ है। प्रोफेसर को इस नाम के नस्ली निहितार्थों का तो पूर्व ज्ञान था, मतलब Gayatri Spivak जानती थी कि Du Bois चाहते थे कि उनका नाम एक विशिष्ट तरीके से ही उच्चरित हो, तो क्या इस आधार पर किसी के उच्चारण को सार्वजनिक रूप से करेक्ट करना उचित हो जाएगा? या क्या ये जाने माने एकेडमिक सेलिब्रिटी और एक अनजान श्रोता के बीच असमान पावर डायनामिक्स को मजबूत करता है? या जैसे अंग्रेजी में कहते हैं, ये getting off on the wrong foot वाला केस था। कौन जाने अगर सवाल पूछने वाले ने खुद को ब्राह्मण स्टडीज का प्रोफेसर न बताया होता, क्योंकि वो भी जानते थे कि वो Gayatri Spivak को बोल रहे हैं जिन्हें पहले ब्राह्मण होने के लिए टारगेट किया गया है या उनके जो एलीट कनेक्शंस हैं उसके लिए टारगेट किया गया है। अगर वो नहीं कहते कि वो ब्राह्मण स्टडीज के प्रोफेसर हैं, वो चुटकी न लेते, तो गायत्री का जवाब क्या होता? तर्क दोनों तरफ के हैं, आप किस तरफ हैं ये आपको तय करना है। आपके लिए ये सारी जानकारी संकलित की थी हमारे साथी दर्पण ने, हमने इसको आपके सामने प्रस्तुत भी किया, कुछ ज्ञान अपना दिया और इन सारी चीज़ों को आपके सामने डॉक्यूमेंट करने के लिए कैमरे पर महारत दिखाई है जतिन ने। आप देखते रहिए The Lallantop और सोचते रहें, सवाल करते रहें।